सिर्फ एक कप हर रोज पिएं, आपके शरीर में कभी भी हार्ट ब्लॉकेज नहीं होगा, लीवर की कोई परेशानी नहीं होगी, किडनी आपकी सही से काम करेगी, नाक कभी भी बंद नहीं होगा और कभी भी नसें आपकी ब्लॉक नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसी ड्रिंक लेकर आए हैं जिसका प्रयोग दोस्तों यदि आप करते हैं हर रोज एक कप के रूप में तो आपको काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट मिलने वाले हैं। आपकी नसें खुली रहेंगी, ब्लॉक नहीं होगी, ना ही आपको सांस लेने की दिक्कत आएगी, जैसे साइनस वगैरह की प्रॉब्लम हो जाती है वो नहीं होगी। और बंद नसों का भी इलाज है ये नुस्खा। आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा हो चुका है उसको भी ये निकाल बाहर फेंकेगा। तो कुल मिलाकर आज का जो नुस्खा है आपकी हेल्थ को बहुत ही बढ़िया तरीके से सही रखेगा। तो चलते हैं दोस्तों, देर ना करते हुए बनाते हैं अपनी रेमेडी। रेमेडी बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर इस तरह से प्याज। प्याज दोस्तों आप लाल प्याज भी ले सकते हैं या फिर सफ़ेद प्याज भी ले सकते हैं। जो प्याज होता है हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया तरीके से काम करता है। प्याज का लगभग हर घर में प्रयोग किया जाता है, सभी प्याज के बारे में जानते ही हैं। बस इसकी थोड़ी सी स्मेल गंदी सी आती है, वरना तो इसमें फ़ायदे तो भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। जो प्याज होता है इसमें सोडियम पाया जाता है, पोटेशियम होता है, इसमें फोलेट्स होता है और विटामिन्स भी काफ़ी होते हैं, जैसे कि विटामिन ए, सी और ई, ये सभी पाए जाते हैं जो कि हमारे बालों के लिए बढ़िया रहते हैं, स्किन के लिए अच्छा रहता है और हार्ट के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। कैल्शियम भी इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारी हड्डियों को मजबूत बनाकर रखता है। मैग्नीशियम भी इसमें होता है जो कि दिल को स्वस्थ बनाए रखता है। आयरन और फास्फोरस काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों प्याज में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी पाए जाते हैं जिससे हमारी हेल्थ को ये बहुत बढ़िया तरीके से रखता है। और भी बहुत सारे गुण होते हैं प्याज में। तो इस तरीके से दोस्तों आपने लेना है एक प्याज। प्याज आप वाइट या रेड कोई भी ले सकते हैं। प्याज लेकर दोस्तों आपने इसको छीलना है, इस तरह से छील लें और छीलने के बाद आपने इसको बीच में से काटना है। काटने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, इसमें लगानी है इस तरीके से लौंग। लौंग को आप जैसे सात आठ लौंग ले लें और आधे प्याज में लगा दें। और ध्यान रहे दोस्तों लौंग हमारी इस तरह से होनी चाहिए, जैसे कि ऊपर ये थोड़ा सा होता है, तो इस तरीके की आपने लौंग लेनी है, टूटी हुई लौंग ना लें। लौंग के भी हमें काफ़ी सारे फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि पेट इससे स्वस्थ रहता है, गैस वगैरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, पेट से जुड़ी हर समस्या का ये इलाज करता है। और भुनी हुई लौंग का भी अगर आप प्रयोग करते हैं शहद के साथ तो आपकी पाचन क्रिया बहुत ही बढ़िया रहती है। लौंग में दोस्तों पॉलीफिनॉल्स होता है जो कि सबसे बढ़िया डाइटरी सोर्स है, तो आप लौंग का जरूर सेवन किया करें। लौंग को आप खाने में डालकर ले सकते हैं या फिर इसको मुंह में रखकर चूस सकते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों यदि आपके दांतों में दर्द है तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। दांत के दर्द से ये राहत दिलाता है और हमारे मसूड़ों को मजबूत बनाता है। कोलेस्ट्रॉल को भी ये कंट्रोल में करके रखती है।
ब्लड प्रेशर भी इससे कंट्रोल में आता है। धमनियों को लचीला बनाकर उनके काम में सुधार करता है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी लौंग कारगर होती है। ये शरीर के अंदर इंसुलिन की तरह काम करती है। लौंग में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के गुण भी पाए जाते हैं। ये ब्लड में शुगर के लेवल को कंट्रोल करके रखते हैं, जिससे ब्लड प्रेशर की समस्या भी नहीं आती। तो इस तरीके से लौंग भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। आप इसका भी प्रयोग ज़रूर करें। इस रेमेडी में तो हमने इसका प्रयोग करना ही है, साथ ही साथ दोस्तों आप इसको खाने में भी डालकर ज़रूर यूज़ किया करें। तो इस तरीके से दोस्तों हमने दोनों साइड प्याज में लौंग लगा देनी है। आपने कम से कम सात सात या आठ आठ लौंग इस तरह से लगा देनी है। अब इसको तो रखते हैं हम साइड और ले लेते हैं एक नींबू। नींबू को आपने बिल्कुल साफ़ करके लेना है, यानी पानी से अच्छे से धोकर फिर इसका यूज़ करना है। तो देखिए इस तरह से आपने नींबू को काटना है, जैसे कि मैं काट रही हूँ इस तरह पीसेस कर ले नींबू के। नींबू भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होते हैं, खासकर गर्मियों में तो इसका प्रयोग ज़रूर करना चाहिए, हर रोज़ इसका प्रयोग करना चाहिए। ये भी हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करके रखती हैं और हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ाती हैं। किडनी में स्टोन हो वो भी इससे निकल जाता है। लीवर को ये साफ सुथरा बना के रखती हैं। पेट के लिए बहुत बढ़िया है और वजन कंट्रोल करने के लिए भी बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है और हार्ट के लिए तो ये बढ़िया है ही। तो कुल मिलाकर तीनों की तीनों चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी हेल्थ को सुधार कर रखेंगी और तीनों चीज़ों का हम इस रेमेडी में प्रयोग कर रहे हैं। तो इस तरीके से दोस्तों नींबू भी हमने काट लेने हैं, नींबू कट चुके हैं। अब आपने क्या करना है, एक पैन ले लें या बड़ा बर्तन ले लें, उसमें डालना है आपने एक लीटर पानी। पानी आप साफ ही यूज़ करें। एक लीटर पानी डालकर दोस्तों आपने इसमें डालने हैं यही प्याज जो हमने लौंग लगा कर रखे थे, इस तरह से डाल लें। दोनों हिस्से आपने डालने हैं प्याज के और नींबू भी आप इसी में डाल लें। अब आपने ये पैन रखना है गैस पर और पानी को उबाल देना है। लगभग 10 मिनट आपने इसको ज़रूर पकाना है। सिम गैस करके रखें और 10 से 15 मिनट इसको पका लें। तो देखिए दोस्तों 10-15 मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है, यानी लौंग, प्याज और नींबू के सारे गुण पानी में आ चुके हैं। अब आपने इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देना है। गरम-गरम एकदम से नहीं लें, थोड़ा सा ठंडा होने दें। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, यानी इसका थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन होने के बाद आपने इसको छान कर रख लेना है। किसी जग में या बर्तन में किसी में भी रख सकते हैं आप छान कर। तो इसमें से दोस्तों आपने एक कप सुबह लेना है और एक कप शाम को लेना है। इस तरीके से जब आप इस तरह से लेंगे ना तो आपकी हेल्थ सुधरती जाएगी, आपकी बंद नसें हैं खुलती जाएंगी। यदि आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा हो गया है उसे ये रिमूव कर देगा और बंद नसों का ये बहुत ही बढ़िया इलाज है। और दोस्तों यदि आपका नाक बंद हो गया है ना, उसको भी ये खोल के रख देगा, क्योंकि इस नुस्खे में हमने तीनों ऐसी चीज़ों का यूज़ किया है जो आपके नाक के लिए बहुत बढ़िया है, दिल के लिए बढ़िया है, पेट के लिए बहुत ही अच्छे हैं। तो कुल मिलाकर ये रेमेडी हमने ऐसी बना ली है कि हमारी ओवरऑल हेल्थ को सुधार कर रखेगी। तो इस तरीके से दोस्तों आपने ये ड्रिंक बना लेनी है। अब एक और काम करना है आपने, जैसे कि आप एक कप सुबह लेते हैं इस ड्रिंक का, सुबह खाली पेट लें और एक कप रात को सोने से पहले लें। आपको हेल्थ बेनिफिट तो मिलेंगी ही। और साथ ही साथ अगर दोस्तों आपका नाक बंद रहता है और यदि आपका रात को नाक बंद रहता है, नींद नहीं आती अच्छे से आपको, नाक की वजह से आँख खुल जाती है या फिर अनिद्रा की समस्या भी क्यों ना हो, तो आपने क्या काम करना है, प्याज में इस तरह से आपने लौंग लगानी है, जैसे हमने आपको पहले बताया, और इसको एक फीट दूरी पर रखें, जैसे कि जहां आप सोते हैं सोने के एक फीट दूरी पर रखें इस प्याज को। इसमें स्मेल जो आएगी ना आपके बंद नाक को खोल देगी। रात को आपको नींद नहीं आती वैसे भी अनिद्रा की प्रॉब्लम में, तब भी आपकी बहुत सारी हेल्प करेगा ये नुस्खा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने पानी को बनाना है, पानी को यूज़ करना है, पीना है और प्याज को इस तरीके से लौंग लगाकर रखना है, आपको बहुत बढ़िया फ़ायदे मिलेंगे। तो दोस्तों तो दोस्तों यदि आपका भी डायबिटीज़ बढ़ा है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है या दिल की कोई भी बीमारी हो, पेट की कोई समस्या हो, तो आप इस ड्रिंक को घर में बनाकर इसका यूज़ कर सकते हैं। कम से कम पंद्रह दिन इसका ज़रूर सेवन करें। पंद्रह दिन के बाद दोस्तों आप एक एक दिन स्किप करके इसको ले सकते हैं। बहुत ही बढ़िया नुस्खा है, एक बार बनाकर ज़रूर देखें। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेमेडी के साथ। तब तक धन्यवाद।